तो इमल्शंस क्या होते हैं? Emulsions are biphasic heterogeneous coarse dispersion system. These are, these are thermodynamically unstable but can be stabilized by the use of the suitable emulsifying agent. Emulsifying agent choice के ऊपर है, हमारे चॉइस के ऊपर इन द सेंस कि सिस्टम के ऊपर है, किस टाइप का सिस्टम हम लोग प्रिपेयर कर रहे हैं उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर भी दो फेजेस जैसे मैंने आपको बताया था, डिस्पर्स फेज और dispersion medium. Disperse phase least amount में होती है और डिस्पर्शन, जो डिस्पर्शन मीडियम होता है वो लार्ज अमाउंट में होता है। तो यहाँ पर याद रखने वाली बात है, याद रखने वाली चीज़ है कि यहाँ पर हम जो इमल्शन बनाते हैं, इमल्शन हमेशा टू इमिसिबल लिक्विड्स का बनेगा। किसका बनेगा बेटा? टू इमिसिबल लिक्विड्स का बनेगा। ध्यान दीजिएगा, emulsion always prepare by the use of the two immiscible liquids. Miscible liquids का इमल्शन नहीं प्रिपेयर होता। किसका होता? हमेशा इमिसिबल सब्सटेंसेस का इमल्शन प्रिपेयर होता है, इमिसिबल फेजेस। तो यहाँ पर इमिसिबल फेजेस कौन कौन सी है? यहाँ पर अगर बात करें तो इमिसिबल फेजेस कौन कौन सी है, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर इमिसिबल फेज एक वाटर और दूसरा ऑयल। वाटर तो ऑलवेज वाटर ही रहेगा, लेकिन ऑयल बदलते रहेंगे। ऑयल डिफरेंट टाइप के ऑयल, फिक्स्ड ऑयल हो सकता है, मिनरल ऑयल हो सकता है, वोलेटाइल ऑयल हो सकता है, ऑलियोरेजिन हो सकता है। मैं डिपेंड, डिपेंड करता है कि इस, इस कौन सा ऑयल यूज करना है। तो एनीवे, तो हम यूँ बात कर रहे हैं इमल्शन के बारे में, जो बात कर रहे हैं emulsion are composed of two immiscible phases. अब इन इमिसिबल फेजेस को, जो इमिसिबल फेजेस हैं उनको मिसिबल बनाने का काम, मिसिबल बनाने का काम कौन करता है? आपका इमल्सीफाइंग एजेंट। तो इमल्सीफाइंग एजेंट क्या करता है? सिस्टम को थर्मोडायनेमिकली स्टेबल बनाता है। तो थर्मोडायनेमिकली स्टेबल कैसे बनेंगे? इन दोनों के बीच की जो इंटरफेशियल टेंशन होगी, इंटरफेशियल टेंशन क्या होती है आपके दिमाग में चल रहा होगा कि दो इमिसिबल सब्सटेंस को आपस में पास में लेकर आते हैं तो एक दूसरे में मिक्स नहीं होते, मिक्स नहीं होते, उनके बीच एक बाउंड्री बन जाती है, उस बाउंड्री को बोलते हैं टेंशन, इंटरफेशियल टेंशन। तो फेजेस के बारे में बात कर रहे हैं इसलिए इसको क्या बोलेंगे हम? Interfacial tension. आ रहा है समझ में क्लियर? इतना समझ में आ रहा है? तो यहाँ पर महत्वपूर्ण चीज, यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण चीज होती है ग्लोब्यूल साइज। ध्यान दीजिएगा बेटा, यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण चीज क्या होती है? Globule size. तो ग्लोब्यूल साइज यहाँ पर कितना है, कितना है यहाँ पर ग्लोब्यूल साइज? अगर अपन देखें मोटे मोटे तौर पर हम लोग देखें तो ग्लोब्यूल साइज हो one to ten micron, one to ten micron. ध्यान दीजिएगा बेटा, ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि इमल्शन में ग्लोबल साइज कितना होता है, तो zero point one to ten micron. हालांकि माइक्रो इमल्शन और मल्टीपल इमल्शन के बारे में ही बात करेंगे तो वहां पर साइज कुछ बदल जाएगा। चलिए एनीवे नेक्स्ट स्लाइड। ये स्लाइड मैंने आपको लास्ट टाइम डिस्कस करा दी थी, मैंने आपको डिफरेंट टाइप के ये ऑब्जेक्ट्स क्लियर कराए थे आपको। मैंने बताया था कि टाइप्स ऑफ इमल्शन, कितने टाइप के इमल्शन होते हैं, मैक्रो, माइक्रो, मल्टीपल और नैनो। नैनो को जाने दीजिए, नैनो से हमें ज़्यादा कोई मतलब नहीं है, हमें मतलब किससे, मैक्रो, माइक्रो और मल्टीपल। और स्पेशली किसके मतलब है, हमें मैक्रो से मतलब है। मैक्रो इमल्शन होते हैं वो दो तरह के होते हैं, ऑयल ज़्यादा वाटर कम तो water in oil emulsion, oil ज़्यादा वाटर, वाटर कम, oil in water in oil emulsion. और यदि वाटर ज़्यादा ऑयल कम तो ऑयल इन वाटर इमल्शन। ये दो टाइप के इमल्शन। हम लोग डिफरेंसेस भी देखते हैं ऑयल इन वाटर इमल्शन में, डिफरेंसेस आपने देखे होंगे ऑयल इन वाटर इमल्शन में।
कि ऑयल इन वाटर जो इमल्शन होता है वो आपका आ, अगर हम देखें oil in water emulsion washable होते हैं, water in oil emulsion washable नहीं होते। मैं डिस्कशन कराऊँगा इसको भी। तो एनीवे, तो यहाँ पर आप देखिएगा, यहाँ पर मैंने कुछ इमल्शन टेस्ट के बारे में बताया था कि जो इमल्शंस होते हैं उनको डिफरेंट टाइप के टेस्ट के थ्रू हम डायग्नोस करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं कि कौन ऑयल इन वाटर इमल्शन है, कौन वाटर इन ऑयल इमल्शन है। तो उसके लिए हम dye test, dilution test, conductive test, filter paper या cobalt chloride test, fluorescence test और क्रीमिंग टेस्ट लगाते हैं। इसके अलावा इमल्शन को स्टेबलाइज करने के लिए मैंने आपको बताया था, इमल्शन को स्टेबलाइज करने के लिए आप क्या यूज करते हो, इमल्जेंट यूज करते हो। इमल्शन को स्टेबलाइज करने के लिए क्या यूज करते हो आप, इमल्जेंट यूज करते हो। जो इमल्जेंट या इमल्सीफायर कॉमन नाम है, तो इमल्जेंट या इमल्सीफायर होते हैं वो तीन तरह के होते हैं, सिंथेटिक हो सकते हैं या फिर सेलुलोज के डेरिवेटिव्स हो सकते हैं। दूसरे आपके जो होते हैं फाइन, फाइनली डिवाइडेड सॉलिड्स हो सकते हैं, ठीक, और या फिर हम कह सकते हैं कि नेचुरल भी हो सकते हैं। तो कौन कौन से होते हैं, सिंथेटिक, नेचुरल और फाइनली डिवाइडेड सॉलिड्स, सेलुलोज के डेरिवेटिव भी इसमें आ जाते हैं, ठीक है। एनीवे, तो यहाँ पर बात करेंगे थ्योरीज के बारे में और बात करेंगे कौन कौन सी थ्योरीज इमल्शन बनाने के लिए हम लोग समझाते हैं, बताते हैं। आप लोगों ने पढ़ा होगा ना सेमेस्टर में थ्योरीज ऑफ इमल्सिफिकेशन, तो थ्योरीज के नाम पूछ लिए जाते हैं, इनमें से कौन सा थ्योरीज होती है कौन सी नहीं होती, तो हमें याद रखना है। Surface tension theory, oriented wedge theory, interfacial film theory, these are the type of, these are the type of three theories. जो थ्योरीज का मतलब होता है कि इमल्शन कैसे बन रहा है उसके बारे में बता रहे हैं। उसके बाद मैंने आपको प्रॉब्लम्स के बारे में भी बताया था कि ये प्रॉब्लम्स किससे एसोसिएटेड है, आपके इमल्शन से एसोसिएटेड है, जिसमें आपका देखेंगे फ्लॉकुलेशन, कॉलिसेंस, क्रैकिंग और फेज इन्वर्जन। ये सब मैंने पढ़ा दिया था ब्रीफ में। अब ये मेरे ख्याल से ये भी मैंने डिस्कशन करा दिया था क्या, ये बता दिया था क्या, बताया था कि नहीं? यस बताइए, ये डिफरेंसेस बता दिए थे मैंने लास्ट क्लास में, बताए थे ये डिफरेंसेस बता दिए थे। आगे बढ़ जाएँ, चलिए क्वेश्चंस भी कर लिए थे मेरे ख्याल से। चलिए अच्छा, ये बताना था मुझे, ये बताना था, ये नहीं हुआ शायद मेरे ख्याल से। ओके, ये, ये नहीं हुआ था ना, चलिए रिपीट कर दूँ। तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर देखेंगे दो टाइप के इमल्शंस होते हैं, ऑयल इन वाटर इमल्शन और वाटर इन ऑयल इमल्शन। दो टाइप तरह के इमल्शन जो भी अभी मैंने आपको बताया था इमल्शंस के टाइप्स के बेस पर अगर हम देखें तो यहाँ पर पाएँगे कि सबसे पहले हम बात करते हैं किसके बारे में, ऑयल इन वाटर इमल्शन। तो इसका मतलब क्या होता है, वाटर इधर लिखा हुआ है और ऑयल इस तरफ लिखा हुआ है, तो मतलब वाटर ज्यादा है ऑयल कम है, वाटर ज्यादा है ऑयल कम है, ध्यान दीजिएगा। तो जो ज्यादा होता है वो मीडियम होता है, जो कम होता है वो फेज होता है। तो यहाँ पर देखिएगा डिस्पर्शन मीडियम क्या है, यहाँ पर वाटर, डिस्पर्शन मीडियम क्या है यहाँ पर? वाटर। और यहाँ पर डिस्पर्स फेज क्या? ऑयल, क्योंकि ऑयल कम है, जो फेज होगा वो कम होगा, जो मीडियम होगा वो ज़्यादा होगा। दूसरी तरफ चलते हैं हम, वाटर इन ऑयल इमल्शन को देखते हैं। यहाँ पर वाटर क्या कम है, ऑयल ज़्यादा है, तो यहाँ पर डिस्पर्शन मीडियम क्या हो जाएगा? ऑयल, क्योंकि ज़्यादा क्वांटिटी में है, और डिस्पर्स फेज क्या है? वाटर, ये कम क्वांटिटी में है। अब इसमें वाटर की क्वांटिटी ज़्यादा होती है, किसमें? ऑयल इन वाटर इमल्शन में वाटर की क्वांटिटी ज़्यादा होती है। बेटा हो चुका है ये, मेरे ख्याल से मैंने डिफरेंसेस बताए थे आप लोगों को, बताए थे क्या डिफरेंसेस? कुछ लोग बच्चे बोल रहे हैं कि सर नहीं हुआ, ऐसा है क्या? चलिए कोई नहीं। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर वाटर की क्वांटिटी ज़्यादा है तो इनका जो ग्रीजीनेस होती, होती है, अगर ग्रीजीनेस के बेस पर हम देखें तो यहाँ पर नो ग्रीजीनेस, किसी टाइप का ग्रीजीनेस, ग्रीजीनेस मतलब चिपचिपा नहीं होगा, तो इसलिए इजीली रिमूवल, अ, ये हो सकते हैं, इनको आसानी से रिमूव कर सकते हैं। दूसरा ध्यान दीजिए, यदि मान लीजिए आपका इस टाइप का इमल्शन है तो इसमें खास बात क्या रहती है, ये ऑयल ज़्यादा, ऑयल की क्वांटिटी ज़्यादा है, किसकी क्वांटिटी ज़्यादा है? ऑयल की क्वांटिटी ज़्यादा है, तो यहाँ पर ये ग्रीजी नेचर का रहेंगे और वाटर से इनका रिमूवल क्या होगा? डिफिकल्ट होगा। यदि मैं इसका एग्जाम्पल दूं, आपको देखा होगा एग्जाम्पल इसका होता है आपका कोल्ड क्रीम, याद रखना ये क्वेश्चन आता है, ये कोल्ड क्रीम किस टाइप का इमल्शन होता है? वाटर इन ऑयल इमल्शन होता है। तो इसका भी एग्जाम्पल हमें देखना चाहिए, इसका भी एग्जाम्पल हमें देखना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा। इसका एग्जाम्पल क्या होता है आपका, इसका होगा एग्जाम्पल वैनिशिंग क्रीम, याद रखिएगा ये vanishing cream are oil in water emulsion, जबकि कोल्ड क्रीम्स क्या होती हैं? वाटर इन ऑयल इमल्शंस होती हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये जो ऑयल इन वाटर इमल्शन है, इस टाइप का इमल्शन है, एक्सटर्नली साथ साथ इंटरनली दोनों तरीके से यूज करते हैं, इंटरनली और एक्सटर्नली दोनों तरीके से यूज करते हैं, लेकिन आपका वाटर इन ऑयल इमल्शन केवल एक्सटर्नली यूज करते हैं, इनको इंटरनली यूज नहीं करते क्योंकि ऑयल की क्वांटिटी ज्यादा होती है। ये जब स्किन के ऊपर अप्लाई करते हैं तो वाटर का कंटेंट ज्यादा होने के कारण कूलिंग इफेक्ट प्रोवाइड करते हैं। वाटर एवेपोरेट होगा तो क्या आएगा? कूलिंग इफेक्ट आएगा, तो कूलिंग इफेक्ट प्रोवाइड करते हैं। ठीक, लेकिन इसमें क्या होता है, वाटर कंटेंट कम होता है और ये जब स्किन के ऊपर जैसे अप्लाई कर दी, क्योंकि एक्सटर्नली अप्लाई कर दे तो एक अक्लूसिव लेयर बना लेते हैं। अक्लूसिव लेयर क्या होती है कि वाटर को, वाटर को बाहर नहीं जाने देगा, स्किन के वाटर को बाहर नहीं जाने देगा, तो इसके कारण स्किन का मॉइस्चर, स्किन का मॉइस्चर पेनिट, अ, बाहर नहीं जाता। कोल्ड क्रीम की, अ, मोड ऑफ एक्शन तो यही होता है, आपने पढ़ा होगा ना कोल्ड क्रीम के बारे में कि कोल्ड क्रीम कैसे काम करती है। कोल्ड क्रीम जब हम अप्लाई करते हैं स्किन में, सर्दियों में आप लोगों ने देखा होगा कि हमारी स्किन एकदम से ड्राई हो जाती है। ड्राई क्यों हो जाती है, ऐसा क्या हो जाता है स्किन में ड्राई हो जाती है? क्योंकि को-, कोल्ड के समय हमारी जो बॉडी का जो, हम-, हमारी जो एटमॉस्फेयर का जो मॉइस्चर है वो कम हो जाता है। तो मॉइस्चर जैसे ही हम इस कम, कम मॉइस्चर के एनवायरनमेंट में जाते हैं तो हमारी बॉडी से मॉइस्चर निकलने लगता है, बाहर आने, तो इसलिए हमारी स्किन ड्राई हो जाती है। तो कोल्ड क्रीम जब हम स्किन के ऊपर अप्लाई करते हैं तो क्या कर देता है, वो एक अक्लूसिव लेयर बना लेता है। कैसी? अक्लूसिव लेयर। अक्लूसिव लेयर का मतलब होता है एक नॉन ट्रांसपेरेंट टाइप की लेयर बना देगा। यहाँ पर एक नॉन ट्रांसपेरेंट टाइप की लेयर बना दिया, तो ये क्या करेगा, आपके स्किन के वाटर को बाहर नहीं जाने देगा, जिससे आपकी स्किन का, स्किन का मॉइस्चर है वो क्या रहेगा, मेंटेन रहेगा। तो इसलिए हम इसको बोलते हैं मॉइस्चराइजिंग इफेक्ट। इस इफेक्ट को क्या बोलते हैं हम, मॉइस्चराइजिंग इफेक्ट। मॉइस्चर को मेंटेन करें तो इसको बोलते हैं मॉइस्चराइजिंग इफेक्ट। ठीक है, ध्यान दीजिएगा। फिर उसके बाद चलते हैं इसमें, इसमें यदि बात करें, याद रखना इमल्शन में जो हम ड्रग को इनकैप्सुलेट कराते हैं, ये मान लीजिए आपका इमल्शन हो गया, इसमें यदि आपको ड्रग को इनकैप्सुलेट कराना है तो हम यूजुअली किस में कराते हैं, इंटरनल फेज में। जैसे सपोज एक्सटर्नल फेज में क्या है, आपके वाटर है, ये मान लीजिए आपका वाटर हो गया और ये आपका रेड कलर से जो दिख रहा है वो मान लीजिए ऑयल हो गया, मतलब ये कौन सा इमल्शन है, ऑयल इन वाटर इमल्शन है। तो आप ड्रग, ड्रग को जो डालोगे कौन सी फेज में डालोगे, ड्रग को इस फेज में ऐड करोगे, इस वाली फेज में, इंटरनल फेज में। तो अगर ड्रग किस टाइप की, ये ऑयल है, तो यहाँ पर ये कौन सी ड्रग होगी, oil soluble drug, oil soluble drug है। कैसी होगी बेटा, ऑयल सॉल्युबल ड्रग, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर ये ऑयल सॉल्युबल ड्रग होगी। तो ऑयल सॉल्युबल ड्रग यदि इसमें ऐड करते हैं तो ऑयल सॉल्युबल ड्रग का रिलीज थोड़ा डिफिकल्ट होगा, देर में होगा। लेकिन यदि आपने क्या कर दिया, एक दूसरी टाइप की ड्रग, एक दूसरी टाइप की ड्रग कैसी, जो कि वाटर सॉल्युबल नेचर की है, वो वाटर फेज में ऐड कर दी, एक्सटर्नल फेज में ऐड कर दी, तो इसका रिलीज क्या होगा, क्विक होगा, फास्ट होगा, क्योंकि एक्सटर्नली प्रेजेंट है। तो ऑयल सॉल्युबल ड्रग इस टाइप के सिस्टम में, ऑयल इन वाटर इमल्शन में ऑयल सॉल्युबल ड्रग थोड़ा डिले रिलीज होगी, जबकि water soluble drug quickly release हो जाएगी। देखिए ये पॉइंट है जो water soluble release quick, more quickly, बल जबकि ऑयल सॉल्युबल ड्रग इसमें देखें तो यहां पर इस वाले सिस्टम में ऑयल सॉल्युबल ड्रग तेजी से रिलीज होगी। ओके, यस, क्लियर है। ये इसमें <clears throat> ये टेस्ट के बारे में अभी नहीं बता रहा क्योंकि टेस्ट के बारे में डिटेल में बाद में बताऊंगा। क्लियर है यहां तक, नोट कर लिया? यस। टेस्ट लिखा हुआ है, कंडक्टिविटी टेस्ट, इस टाइप का कंडक्टिविटी टेस्ट पॉजिटिव देता है, ये कंडक्टिविटी टेस्ट में नेगेटिव देता है। मैं इसको टेस्ट को डिस्कस कराऊंगा। यस, बढ़े आगे। अब चलते हैं तीन टाइप के इमल्शन जो हम लोगों ने देखे थे। मैक्रो इमल्शन जो जनरली हम यूज करते हैं, जनरली हम यूज करते हैं, देखिए ये आपका हो गया मैक्रो इमल्शन। मैक्रो इमल्शन क्या होते हैं, चलिए इनको डिस्कस करते हैं। जो हम लोग पढ़ते हैं, देखते हैं, सीखते हैं, अभी तक हम लोगों ने पढ़ा होगा ऑर्डिनरी जो इमल्शन होते हैं, ऑर्डिनरी इमल्शन ऑर्डिनरी इमल्शन वो इमल्शन की सारी जो बेसिक फंडामेंटल जो इमल्शन होता है, बेसिक फंडामेंटल जो इमल्शन होता है उसको बोलते हैं मैक्रो इमल्शन। ये दो तरह का होता है, अभी मैंने आपको बताया था, ऑयल इन वाटर और वाटर इन ऑयल। ध्यान रखना कैसा होता है, ऑयल इन वाटर और वाटर इन ऑयल, दो तरह का। तो ऑयल इन वाटर में वाटर ज्यादा होता है, वाटर इन ऑयल में ऑयल ज्यादा होता है। तो जो ज्यादा होता है उसके हिसाब से हम इमल्सीफायर यूज करते हैं। दो तरह के इमल्सीफायर होते हैं, एक लिपोफिलिक इमल्सीफायर होता है और दूसरा हाइड्रोफिलिक इमल्सीफायर होता है। ध्यान रखना, एक लिपोफिलिक होगा और एक हाइड्रोफिलिक होगा। लिपोफिलिक क्या होते हैं कि जिनकी एच एल वी वैल्यू कम होती है। क्या होता है लिपोफिलिक? लिपोफिलिक में कौन से आते हैं? लो एच एल वी। इनकी हाइड्रोफिलिक लिपोफिलिक एक स्केल रहती है, एक एच एल वी स्केल होती है। आप लोगों ने पढ़ा होगा कि एक से लेके अठारह तक, वन टू एक से लेके अठारह तक हमने क्या किया है कि सर्फेक्टेंट को क्लासिफाइड करने के लिए हम लोगों ने क्या कर दिया कि स्केल दे दी। जैसे पीएच स्केल होती है वैसे एच एल वी स्केल दे दी। तो कम एच एल वी वैल्यू वाले जो होते हैं वो लिपोफिलिक नेचर के होते हैं और ज़्यादा एच एल वी वैल्यू वाले जो होते हैं वो किस नेचर के होते हैं? हाइड्रोफिलिक नेचर के होते हैं। किस नेचर के होते हैं बेटा? हाइड्रोफिलिक नेचर के होते हैं। ध्यान दीजिएगा, दिख रहा है? चलिए तो यहां पर देखिएगा, यहां पर देखिएगा बेटा, एक मिनट जरा सेट कर दो, ठीक, अब सही दिख रहा है। यहां पर देखिएगा ये वाटर फेज ज्यादा है तो हाइड्रोफिलिक इमल्सीफायर यूज करोगे, वाटर फेज ज्यादा है हाई अमाउंट में तो आप क्या यूज करोगे? हाइड्रोफिलिक इमल्सीफायर यूज करोगे। और सारी बातें ज्यादा काम की नहीं है। जबकि डब्ल्यू इमल्सीफायर में ऑयल ज्यादा है तो आप लिपोफिलिक इमल्सीफायर यूज करोगे। मतलब जो एक्सटर्नल फेज होती है उसके हिसाब से हम इमल्सीफायर यूज करते हैं। जो एक्सटर्नल फेज होती है उसके हिसाब से हम इमल्सीफायर यूज करते हैं। जैसे वाटर एक्सटर्नल फेज है तो हाइड्रोफिलिक यूज करेंगे, ऑयल इंटरनल फेज है तो लिपोफिलिक यूज करेंगे। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा इसमें। चलिए यहां पर देखते हैं थोड़ा सा टाइप्स। दूसरे मल्टीपल इमल्शन, मल्टीपल इमल्शन देखते हैं। इसमें सबसे महत्वपूर्ण चीज देखिए, इसका साइज रेंज क्या था? 0.01 टू 10 माइक्रोन। मैं यहां पर लिख देता हूं 0.1 टू 10 माइक्रोन। इसमें ग्लोबल साइज, यहां पर ग्लोबल साइज होता है अप टू 100 माइक्रोन। कैसा होता है मल्टीपल इमल्शन में? बड़ा इमल्शन, इसको बिगर इमल्शन बोलते हैं, नाम ही इसका है मल्टीपल इमल्शन। तो बड़ा इमल्शन होता है, इसमें साइज जो होती है अब आपका कितना रहता है बेटा? 100 माइक्रोन रहता है, अप टू 100 माइक्रोन। ध्यान दीजिएगा साइज आ चुका है और मैं क्वेश्चन भी बताऊंगा कौन सा क्वेश्चन आया था Pharmacist में कि एग्जाम में, इससे भी क्वेश्चन आ सकते हैं मल्टीपल इमल्शन से। आ, यदि आप लोगों में से किसी लोगों ने अगर RRB Pharmacist 2019 का अगर दिया होगा तो इसमें मल्टीपल इमल्शन से पूछा गया था कि which of the following is liquid membrane system. मैं आपको बताऊंगा उसको, जो क्वेश्चन आए, वो आएगा अभी, मैं उसको आपको डिस्कस कराऊंगा। एनीवे, तो यहाँ पर देखिएगा, ये इसके सिनोनिम्स को ध्यान देते हैं हम, कौन-कौन से इसके सिनोनिम्स होते हैं। इसको इमल्शन विद इन इमल्शन के नाम से जानते हैं और डबल इमल्शन के नाम से जानते हैं। इमल्शन के अंदर इमल्शन या फिर डबल इमल्शन, दो दो इमल्शन है। क्यों? क्योंकि दो दो इमल्शन कैसे हैं, देखिए इसका स्ट्रक्चर देखें, डब्ल्यू ओ डब्ल्यू और ओ डब्ल्यू ओ, दो तरह के होते हैं। तो देखिए एक इमल्शन ये हो गया और एक इमल्शन, एक इमल्शन ये हो गया, तो बोला है एक इमल्शन ये हो गया यहां से यहां तक, एक इमल्शन यहां से यहां तक, और एक इमल्शन, इसलिए डबल इमल्शन। और एक इमल्शन के अंदर एक इमल्शन ये है और इस इमल्शन के अंदर एक दूसरा इमल्शन है, तो इमल्शन विद इन इमल्शन बोल दिया, ठीक है। इसलिए इसको double emulsion, emulsion within emulsion बोलते हैं। तो इसमें दोनों टाइप के सिस्टम होते हैं, oil in water, water in oil emulsion भी होता है, ऑयल इन वाटर, इसलिए डब्ल्यू इमल्शन बोलते हैं। इसमें दोनों टाइप के सर्फेक्टेंट यूज करते हैं, हाइड्रोफिलिक भी यूज करते हैं और हाइड्रोफोबिक मतलब लिपोफिलिक भी यूज करते हैं। और ड्रग का ध्यान रखिए, ड्रग इसमें क्या होती है, इनर मोस्ट फेज में प्रेजेंट रहती है। अगर मैं इसका स्ट्रक्चर बनाऊं तो ध्यान से देखिएगा, मैं इसका स्ट्रक्चर बनाता हूं, आप लोग देखिएगा ध्यान से, ठीक। ये क्या हो गया आपकी एक्सटर्नल फेज, दिख रहा है ना। ये एक मिनट दोबारा से, हम्म, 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 नहीं मुझे उधर जाना पड़ेगा, चलिए दूसरी तरफ चलते हैं, ठीक है, दूसरे वाले बोर्ड पर चलते हैं तो वहां पर अच्छे से समझ में आएगा ये आपको। चलिए तो यहां पर दिखाता हूं मैं आपको, ठीक है। ये मान लीजिए अपना एक सिस्टम हो गया, ठीक है, दिख रहा है, ठीक है। यहां पर देखिएगा, तो मैंने ये सपोज ये मान लीजिए ये एक्सटर्नल फेज होगी, मोस्ट एक्सटर्नल फेज। ये क्या बेटा, मोस्ट एक्सटर्नल फेज, ध्यान दीजिएगा, ये क्या होगी आपकी मोस्ट एक्सटर्नल फेज। ये क्या हम सपोज करें, ये मोस्ट एक्सटर्नल फेज क्या, वाटर है। क्या है बेटा, वाटर, ध्यान दीजिएगा, मोस्ट एक्सटर्नल फेज क्या आपकी वाटर, ठीक। तो ये तो हो गया वाटर। अब वाटर के अंदर क्या होगा, फिर सेकंड फेज आएगी, वो क्या होगी आपकी मिडिल फेज। मिडिल फेज ये हो गई आपकी, ठीक, ये क्या होगी आपकी मिडिल फेज, ठीक है।
ये आपकी मिडिल फ़ेज़ हो गई। अब ध्यान दीजिएगा, जो हमारी मोस्ट इंटीरियर एक्सटीरियर फ़ेज़ है, मतलब सबसे बाहर की फ़ेज़ है। मान लीजिए आपका दो टाइप के इमल्शन होते हैं, डब्ल्यू ओ डब्ल्यू या ओ डब्ल्यू ओ, ये दो तरह के होते हैं। तो मान लीजिए मैं इस वाले इमल्शन के बारे में बताऊँ तो सबसे बाहर की फ़ेज़ क्या हो गई? वाटर। ये ब्लू ब्लू कलर का दिखाई दे रहा है आपको वाटर। ये जो रेड कलर के दिख रही है ये ऑयल की ड्रॉपलेट है। अब इन ड्रॉपलेट के अंदर भी ड्रॉपलेट्स होती हैं, इन ड्रॉपलेट के अंदर भी ड्रॉपलेट्स होंगी, वो भी कैसे, ये रही, समझ में आया? अब इसमें रहेगी आपकी ड्रग, इसमें रहेगी आपकी ड्रग, आ रहा समझ में? तो जो बाहर, सबसे बाहर की फ़ेज़ है, जो मोस्ट एक्सटीरियर फ़ेज़ है, उसका जो नेचर होता है मोस्ट इंटीरियर फ़ेज़ के जैसे होता है। सबसे बाहर की फ़ेज़ सपोज वाटर है तो बीच में ये जो ड्रॉपलेट्स होंगी वो ऑयल की होंगी और उसके अंदर फिर वाटर होगा। तो ओ डब्ल्यू ओ डब्ल्यू, यदि मान लीजिए सबसे बाहर की फ़ेज़ ऑयल है तो उसमें ड्रॉप, बड़े बड़े ड्रॉपलेट्स होंगे किसके? वाटर के, और फिर उसके बाद सबसे अंदर की जो माइन्यूट ड्रॉपलेट होंगी वो किसकी होंगी? ऑयल की। आया समझ में? तो इसको तभी तो इसको क्या बोलते हैं? डबल इमल्शन के नाम से जानते हैं हम लोग, इसीलिए तो इसको डबल इमल्शन बोलते हैं। डबल इमल्शन क्यों बोल रहे हैं बेटा इसको? डबल इमल्शन हम लोग क्यों नाम दे रहे हैं? क्योंकि एक इमल्शन के अंदर दूसरा इमल्शन है, एक इमल्शन के अंदर एक दूसरा इमल्शन है, डबल इमल्शन है। आ रहा समझ में? क्लियर? क्लियर है? तो मोस्ट इंटीरियर फ़ेज़ का जो, जो स्ट्रक्चर होगा या नेचर होगा, मोस्ट सबसे अंदर की, वो सबसे बाहर की के बराबर होगा। मतलब सबसे अंदर मान लीजिए वाटर है तो सबसे बाहर वाटर होगा, सबसे अंदर ऑयल है तो सबसे बाहर भी क्या होगा? ऑयल होगा, बीच में दूसरी फ़ेज़ रहेगी। आ रहा समझ में? यस, क्लियर है? इसको बोलते हैं हम मल्टीपल इमल्शन। तो मैंने मल्टीपल इमल्शन बातों ही बातों में दो तरह के मल्टीपल इमल्शन होते हैं। देखिए मैंने बता दिया आपको, डब्ल्यू ओ डब्ल्यू, एक ओ डब्ल्यू ओ, ठीक है। तो जो डब्ल्यू ओ डब्ल्यू है, ये इस पर क्वेश्चन पूछा गया था, which of the following is liquid membrane system. ये वाला जो इमल्शन होता है, ये Pharmacist में पूछा गया था, ये वाला जो इमल्शन होता है इसको हम लिक्विड मेम्ब्रेन सिस्टम के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? लिक्विड मेम्ब्रेन सिस्टम के नाम से जानते हैं। पहले ध्यान दीजिएगा इसको, लिक्विड मेम्ब्रेन सिस्टम। क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि आपकी बॉडी में देखिए जो मेम्ब्रेन होती है, आपकी बॉडी में जो सेल मेम्ब्रेन रहती है, तो सेल मेम्ब्रेन के इस तरफ वाटर होता है, इसको ईसीएफ बोलते हैं, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड। इधर सेल के अंदर आईसीएफ इंट्रासेलुलर फ्लूइड होता है। बीच में जो मेम्ब्रेन रहती है वो किस नेचर की होती है? ऑयली नेचर की। तो इधर वाटर, इधर वाटर, बीच में ऑयल, तो देखिए ऐसा हो रहा है, इसलिए इसको क्या नाम दिया? Liquid membrane system. इसका जो पर्पज होता है, ध्यान दीजिएगा, इसका जो पर्पज रहता है, दोनों दो टाइप की ड्रग, ऑयल सॉल्युबल और वाटर सॉल्युबल ड्रग, दोनों टाइप की ड्रग को इनकैप्सुलेट कराना है। इसका बेसिक पर्पज ये होता है कि ड्रग के रिलीज को और सस्टेंड करना है, ड्रग के रिलीज को और प्रोलॉन्ग्ड करना है, इसलिए हम मल्टीपल इमल्शन बनाते हैं। समझ में आया? इसलिए हम मल्टीपल इमल्शन प्रिपेयर करते हैं। तो मल्टीपल इमल्शन प्रिपेयर इसलिए करते हैं, टफ होता है, आसानी से नहीं बनते, इतनी आसानी से हमें दिख रहा है, इतनी आसानी से नहीं बनते, लेकिन फिर भी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए, तो ये हो गया आपके मल्टीपल। इसकी बनाने की मेथड कौन-कौन सी होती है? बनाने की मेथड को यदि हम देखें, सीरियसली देखें, तो टू स्टेप इमल्सिफिकेशन प्रोसेस एक होती है, टू स्टेप इमल्सिफिकेशन, नाम भर याद रख लीजिएगा, ज्यादा डिटेल में नहीं जाना, आप हम लोग को रिसर्च नहीं करना, केवल हम नाम अगर पूछ लिया गया which of the following method is use to prepare the multiple emulsion, तो आपको याद रखना पड़ेगा टू स्टेप इमल्सिफिकेशन या डबल इमल्सिफिकेशन। दूसरा micro channel emulsification process, micro channel, ठीक है, टू स्टेप इमल्सिफिकेशन को डबल इमल्सिफिकेशन के नाम से भी जानते हैं। एक होता है तीसरा फेज इन्वर्जन टेक्निक या वन स्टेप टेक्निक के नाम से जाना जाता है, फेज इन्वर्जन टेक्निक या वन स्टेप टेक्निक। और लास्ट होती है आपकी मेम्ब्रेन एक्सट्रूजन टेक्निक। कौन सी बेटा? Membrane extrusion technique. ये दो टाइप के इमल्शन मैंने आपको बताया, W O W O W O. तो डब्ल्यू ओ डब्ल्यू को मैंने लिक्विड मेम्ब्रेन सिस्टम अभी बताया था आपको, लिक्विड मेम्ब्रेन सिस्टम नाम दिया था। क्या नाम दिया था? Liquid membrane system. समझ में आ रहा है? कोई डाउट तो नहीं बेटा? कोई डाउट हो तो बताइए। Any doubt? Yes. तो ये था आपका मैक्रो इमल्शन, ये था आपका मल्टीपल इमल्शन। अब चलते हैं हम किसके पास? Micro emulsion. नाम से पता चल रहा है कि इसका साइज छोटा होगा। माइक्रो, माइक्रो का मतलब होता है छोटा। तो माइक्रो कितना size? Zero point zero point zero one two zero point one micron. याद रखिए बेटा, ये इंपॉर्टेंट है साइज रेंज, इसकी साइज रेंज भी इंपॉर्टेंट है और इसकी साइज रेंज मैंने आपको बार बार zero point one two ten micron, इसकी साइज रेंज भी इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान दीजिएगा इनकी साइज रेंज। इसकी zero point one two ten micron, इसकी अप टू हंड्रेड माइक्रोन और इसकी zero point zero one two zero point one micron होती है। क्लियर है बेटा यहां तक बताइएगा तो फिर आगे बढ़ूं मैं। ये क्लियर है मल्टीपल इमल्शन, तो मैं माइक्रो इमल्शन की तरफ बढ़ता हूं। <coughs> यस, हाँ ना, कुछ तो बोलिए, क्लियर है? चलिए वेरी गुड। तो हम बात करते हैं माइक्रो इमल्शन के बारे में। आ, ज्यादा स्टेबल, ज्यादा स्टेबल <clears throat> वाला तो अभी मैंने बताया नहीं है, <clears throat> ज्यादा स्टेबल अभी बताने जा रहा हूं। माइक्रो इमल्शन, माइक्रो इमल्शन, ये दोनों इमल्शन चाहे मैक्रो हो चाहे मल्टीपल हो, these are thermodynamically unstable emulsion, दोनों थर्मोडायनेमिकली अनस्टेबल होते हैं। जबकि ये वाला जो इमल्शन होता है, कौन सा, माइक्रो इमल्शन, माइक्रो इमल्शन जो होते हैं वो थर्मोडायनेमिकली कैसे होते हैं, स्टेबल होते हैं। देखिए पहली लाइन लिखी हुई है, these are thermodynamically stable. क्यों? क्योंकि यहां पर, यहां पर हम इंटरफेशियल टेंशन को, इंटरफेशियल टेंशन को हम इतना लोअर लेवल तक लेकर चले जाते हैं कि सिस्टम अपने आप में स्टेबल हो जाता है। ये क्वेश्चन अगर आए तो थर्मोडायनेमिकली स्टेबल क्यों होता है माइक्रो इमल्शन? क्योंकि अल्ट्रा लो इंटरफेशियल टेंशन कैसी होती है बेटा, अल्ट्रा लो। ये अगर इंटरफेशियल टेंशन के बारे में बात करें तो इसकी इंटरफेशियल टेंशन कैसी होती है, अल्ट्रा लो लेवल तक रहती है, बहुत कम, बहुत कम इसकी इंटरफेशियल टेंशन होती है। इसको हम, अच्छा एक क्वेश्चन पूछा है, इसको हम डब्ल्यू ओ डब्ल्यू को हम लिक्विड मेम्ब्रेन सिस्टम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? <clears throat> लिक्विड मेम्ब्रेन सिस्टम। ओके, तो यहां पर थर्मोडायनेमिकली स्टेबिलिटी का कारण क्या है, अल्ट्रा लो इंटरफेशियल टेंशन। ये दिखने में, ये दोनों मल्टीपल और मैक्रो इमल्शन को यदि बात करें, मल्टीपल और मैक्रो इमल्शन को यदि हम बात करें, ये दिखने में ट्रांसपेरेंट होते हैं, वाटर जैसे दिखाई देते हैं। सॉरी उल्टा बोल गया, ये मल्टीपल इमल्शन और मैक्रो इमल्शन मिल्की अपीयरेंस वाले होते हैं, मिल्क जैसे होते हैं, दूध जैसे। जबकि माइक्रो इमल्शन जो रहते हैं आपके ऑप्टिकली ट्रांसपेरेंट होते हैं। कैसे होते हैं? ऑप्टिकली ट्रांसपेरेंट, एकदम से वाटर के जैसे होते हैं। <clears throat> कैसे होते हैं? वाटर के जैसे एकदम से। और यहां पर एक चीज और ध्यान दीजिएगा, वाटर के जैसे होने के कारण ये ट्रांसपेरेंट क्यों? क्योंकि इनका ग्लोबल साइज छोटा होता है। ध्यान दीजिएगा बेटा, इनका ग्लोबल साइज क्या होता है? छोटा होता है, कम होता है, जिसके कारण, जिसके कारण हमें ट्रांसपेरेंट दिखाई देते हैं। और इसकी और प्रॉपर्टी है मल्टी कंपोनेंट, बहुत सारे कंपोनेंट होते हैं इसलिए मल्टी कंपोनेंट, आइसोट्रॉपिक होते हैं। <clears throat> और पुअरली सॉल्युबल ड्रग की वाटर सॉल्युबिलिटी बढ़ाने में हेल्प करते हैं कौन? माइक्रो इमल्शन। इसमें क्या-क्या होते हैं ध्यान दीजिएगा, प्राइमरी सर्फेक्टेंट और सेकेंडरी सर्फेक्टेंट। प्राइमरी सर्फेक्टेंट हम इनमें भी यूज करते हैं, इसमें भी यूज करते हैं और इसमें भी यूज करते हैं। लेकिन ध्यान दीजिएगा सेकेंडरी सर्फेक्टेंट, जो सेकेंडरी सर्फेक्टेंट का कंसेप्ट है वो केवल किसके लिए अप्लीकेबल होता है? सेकेंडरी सर्फेक्टेंट इसके लिए अप्लीकेबल होता है माइक्रो इमल्शन के लिए। किसके लिए? माइक्रो इमल्शन के लिए। तो प्राइमरी सर्फेक्टेंट के तौर पर हम किस किस को यूज करते हैं? स्पान यूज कर सकते हैं, ट्विन यूज कर सकते हैं, polyoxyethylene, lauryl ether, sodium dodecyl sulphate use कर सकते हैं। इसके अलावा को सर्फेक्टेंट के तौर पर हम शॉर्ट चेन एल्कोहल, अमाइंस और अदर वीकली एम्पीफाइल्स यूज कर सकते हैं। क्लियर है यहां तक बेटा जी? Any doubt? Yes, clear है। तो माइक्रो इमल्शन के बारे में खास बात, इसका साइज, स्टेबिलिटी, इसका अपीयरेंस कैसी है, ठीक है, ये ध्यान दे-, ये ध्यान देने वाली बात है। आगे बढ़ जाएं, समझ में आ गया? बढ़े आगे, यस, बढ़े आगे, बताइए। चलिए बढ़ ले, क्वेश्चंस पर आते हैं। चलिए क्वेश्चन प्रैक्टिस पर चलते हैं। जो हमने पढ़ा अभी तक सीखा उसके बारे में फटाफट हम सारी चीजें करते हैं। चलिए आंसर आप खुद करते जाइए, मुझे जरूरत नहीं पड़ेगी आप लोगों के। Pharmaceutical emulsion having global size range, option A 10 to 200 micron, option B 1 to 10 nanometre, option C 1 to 10 M M और option D 0.1 to 10 micron. Choose the correct, correct answer. Normal पूछा है, नॉर्मल इमल्शन के बारे में पूछा है, दिमाग मत लगाइए। मैक्रो या मैक, मल, आ, ये मैक्रो के बारे में क्वेश्चन है, मल्टीपल या फिर माइक्रो के बारे में क्वेश्चन नहीं है, इसलिए आंसर क्या हो जाएगा? फटाफट आंसर, सभी लोगों से चाहूंगा मैं आंसर फटाफट, पूरे लोग, सभी लोग क्विज में पार्टिसिपेट करें। बहुत सिंपल क्वेश्चन है बेटा, ध्यान दीजिएगा। कैसा होता साइज रेंज, ध्यान दीजिएगा। क्या होगा आंसर? डी। करेक्ट आंसर क्या होगा? डी। चलिए Which of the following emulsion use internally, which of the following emulsion use internally as well as externally? ऐसा इमल्शन का नाम बताइए जो कि एक्सटर्नली के साथ साथ में इंटरनली यूज किया जा सकता है। ऑयल इन वाटर इमल्शन, या फिर वाटर इन ऑयल इमल्शन, या फिर मल्टीपल इमल्शन ओ डब्ल्यू ओ, या फिर D all of the above. Correct answer आपको सिलेक्ट करना है। हम्म, बहुत बढ़िया। क्या होगा answer? Oil in water emulsion जो होता है, मैंने अभी आपको कुछ देर पहले पढ़ाया था, ऑयल इन वाटर जो इमल्शन होता है वो इंटरनली के साथ साथ में एक्सटर्नली दोनों तरीके से यूज किया जा सकता है। इसलिए क्या होगा correct answer? A. Correct answer क्या होगा? A, oil in water emulsion. बहुत बढ़िया, वेरी गुड। चलिए, which of the following is correct about the emulsion? Emulsion के बारे में क्या करेक्ट है? Option A, these are thermodynamically unstable, सही बात है, बिल्कुल होते हैं, अनस्टेबल होते हैं। These are biphasic system, ये भी बिल्कुल करेक्ट बात है, बाइफेजिक हेट्रोजीनस सिस्टम होते हैं। These are coarse dispersion, coarse dispersion भी होते हैं। तो क्या हो जाएगा आंसर बताइए? Answer, answer is D, all of the above. Correct answer क्या हो जाएगा? D, all of the above. Next question पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 4। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ये। Which of the following emulsion is thermodynamically stable? Unstable तो हमने सुने थे, लेकिन इनमें से कौन सा, कौन सा इमल्शन थर्मोडायनेमिकली स्टेबल होता है? Option A macro emulsion, option B multiple emulsion, option C micro emulsion, या फिर ऑप्शन डी सभी के सभी। मैक्रो इमल्शन और मल्टीपल इमल्शन दोनों के दोनों, दोनों के दोनों थर्मोडायनेमिकली कैसे होते हैं? अनस्टेबल होते हैं। जबकि माइक्रो इमल्शन जो होता है थर्मोडायनेमिकली स्टेबल होता है, जो अभी मैंने आपको बताया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following used as emulsifier in the formulation of emulsion? इनमें से कौन सा इमल्सीफायर है? इसमें से, इनमें से कौन सा इमल्सीफायर है जो कि इमल्शन बनाने के लिए हम यूज करते हैं? Option A Tween, option B span, option C bentonite, या option D all of the above. फटाफट बताइएगा आंसर। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, मैंने आपको जो फ्लो चार्ट बताया था सेकंड स्लाइड में, उसमें इसका आंसर छुपा हुआ था। करेक्ट आंसर क्या है? डी, ट्वीन और स्पान सिंथेटिक इमल्सीफायर होते हैं। ट्वीन हाइड्रोफिलिक नेचर का होता है, स्पान लिपोफिलिक नेचर का होता है। बेंटोनाइट आपका फाइनली डिवाइडेड सॉलिड कैटेगरी में आता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? D, all of the above.
चलिए next, which of the following method used for the preparation of multiple emulsion. अभी अभी मैंने इमल्शन बनाने की, मल्टीपल इमल्शन बनाने की मेथड बताई थी। कौन कौन सी मेथड है जो कि मल्टीपल इमल्शन बनाने के लिए हम यूज करते हैं? टू स्टेप इमल्सिफिकेशन मेथड या micro channel emulsification process, phase inversion technique या फिर सभी के सभी। I am waiting for your answer. Correct answer is D, all of the above. ऐसा तो नहीं एक दूसरे की देख कर लगा रहे हो, एक ने लगा दिया, एक ने लगा दिया आंसर, वही सब कुछ लगा रहे हैं। चैट मैं क्या करूं, चैट को मैं सिंग सेटिंग कर देता हूं। हम्म, चलिए अब करिएगा आंसर, सिंगल कर दीजिए। हाँ, नोट्स देखकर नहीं, मजा नहीं आएगा बेटा, नोट्स देखकर करोगे तो मजा नहीं आएगा, एक दूसरे की कॉपी करोगे तब भी मजा नहीं आएगा। क्वेश्चन कराने का फिर कोई मतलब नहीं रह जाएगा, क्वेश्चन कराने का कोई मतलब नहीं है फिर, अगर इस तरीके से चलेगा तो क्वेश्चन कराने का कोई मतलब नहीं रह जाता कि आप देख देख कर आंसर कर रहे हो, तो मेरा क्वेश्चन कराने का कोई मतलब, मतलब नहीं रहेगा। चलिए, नोट्स देख कर कर रहे हो तो बहुत गलत बात है, क्योंकि अभी अभी पढ़ाया है मैंने सारी चीजें, क्वेश्चन जो पूछ रहा हूं मैं आपको अभी पढ़ाया उसी पर तो क्वेश्चन पूछ रहा हूं, ठीक है। मैं इसलिए पूछ रहा हूं क्वेश्चन ताको, ताकि आपको ये चीज लर्न हो जाए, रट जाए आपको ये चीजें, बिल्कुल समझ रहे हो मेरी बात को, ये चीजें आपको एकदम से रट जाएं। ये सभी के सभी मेथड यूज होती हैं मल्टीपल इमल्शन बनाने के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अब देखते हैं। Which of the following emulsion consider as liquid membrane system? RRB Pharmacist 2019 का क्वेश्चन है। कौन सा इमल्शन है जो लिक्विड मेम्ब्रेन सिस्टम के जैसे कंसीडर किया जाता है?
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। कुछ ही लोग क्विज में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, बाद बाकी लोग तो खाना पूर्ति कर रहे हैं। बेटा ऐसे कोई सा भी एग्जाम, दुनिया का कितना भी सिंपल एग्जाम होगा वो आप क्रैक नहीं कर पाओगे अगर ऐसे इन्वॉल्व नहीं होगे, ठीक है। लिक्विड मेम्ब्रेन सिस्टम अभी अभी पढ़ाया था मैंने, ठीक है। लिक्विड मेम्ब्रेन सिस्टम अभी अभी पढ़ाया था मैंने। <clears throat> वाटर, ऑयल, वाटर, बीच में ऑयल है, ऑयल कैसा हो आपका मेम्ब्रेन के जैसा। ये कैसे हो जाएगा आंसर? लिक्विड मेम्ब्रेन सिस्टम पूछा है बेटा, और अभी बताया था मैंने, पढ़ाया था कुछ देर पहले। क्या रुक रुक कर आ रही वॉइस में बोल ही नहीं रहा, वॉइस में बोल ही नहीं रहा तो रुक रुक कर कैसे आएगी? सिग्नल आपकी प्रॉब्लम है, सिग्नल की, मेरी नहीं है। आप लोग देखिए, इस बार मैंने चैट बंद कर दी तो अब दूध का दूध पानी का पानी हो गया। देखो अब आने लगे आप लोगों के आंसर करेक्ट। मैं गलत फहमी में था, मैं गलत फहमी में था, ठीक है, कि आप लोग सभी लोग आंसर एक दूसरे की चैट देखकर आंसर कर रहे थे, वो गलत बात है, ठीक है। एक दूसरे की चैट अगर देखकर आंसर कर रहे थे वो गलत बात है। करेक्ट आंसर क्या है? डब्ल्यू ओ डब्ल्यू, अभी बताया था थोड़ी देर पहले मैंने, ठीक है, ध्यान दीजिए। In which of the emulsion, emulsion initially hydrophilic emulsifier, ये थोड़ा टफ क्वेश्चन है, मैं इसको कराऊँगा, is used followed by, is followed by lipophilic emulsifying agent employed. मतलब पहले यूज कर रहे हैं हाइड्रोफिलिक इमल्सीफायर, फिर उसके बाद हम यूज कर रहे हैं कौन सा, लिपोफिलिक इमल्सीफायर। करेक्ट आंसर क्या होगा? मतलब एक ऐसा इमल्शन बना रहे हैं जिसमें दोनों तरह के इमल्सीफायर यूज करने एक साथ। पहले आपको यूज करना है हाइड्रोफिलिक, फिर यूज करना है आपको लिपोफिलिक। बहुत अच्छे बेटा, दो, इन दोनों में तो हो ही नहीं सकता यूज, ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा, इन दोनों में तो यूज कर ही नहीं सकते, इनमें तो सिंगल यूज होगा। इसमें कौन सा होगा? हाइड्रोफिलिक। इसमें कैसा होगा? हाइड्रोफिलिक। और इसमें कैसा होगा? लिपोफिलिक, क्योंकि ऑयल ज्यादा है। ये तो दोनों आंसर होंगे नहीं, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। अब इन पर बात करते हैं। यहां पर मैंने क्वेश्चन में मैंने पहले बोला है, यहां पर क्वेश्चन में पहले इनिशियली हाइड्रोफिलिक इमल्सीफायर, फिर उसके बाद लिपोफिलिक इमल्सीफायर। तो मतलब पहले जो इमल्शन बनेगा वो कैसा बनेगा? इस टाइप का इमल्शन बनेगा। फिर उसके बाद जो इमल्शन बनेगा कुछ इस टाइप का इमल्शन बनेगा। सॉरी, देखिए ये दोनों तो नहीं हो सकते, मैंने आपको बता दिया क्लियर, ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता। तो पहले आप हाइड्रोफिलिक यूज करोगे तो क्या होता है, जब मल्टीपल इमल्शन बनाते हैं बेटा, जब मल्टीपल इमल्शन बनाते हैं तो पहले एक प्राइमरी इमल्शन बनता है। कौन सा बनता है? Primary emulsion. Primary emulsion में वही कंसेप्ट तो वही सेम लगेगा कि हाइड्रोफिलिक इमल्सीफायर मतलब वाटर एक्सटर्नल फेज होगी। वाटर क्या होगी? एक्सटर्नल। इस बने हुए प्राइमरी इमल्शन को हम ट्रांसफर कर देते हैं किसमें? मोस्ट एक्सटर्नल फेज। तो यहां पर मोस्ट एक्सटर्नल फेज क्या होगी? ऑयल होगी। तो फिर ऑयल के हिसाब से इमल्सीफायर सिलेक्ट करेंगे कौन सा? लिपोफिलिक। तो सिस्टम कैसा बनेगा? O W O, O W O. तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ये ध्यान दीजिएगा, पहले इतना इमल्शन बनेगा, पहले कितना बनेगा? इतना इमल्शन। ध्यान दीजिएगा, पहले इतना इमल्शन, इतने इमल्शन के लिए क्या होगा? आपको हाइड्रोफिलिक इमल्सीफायर यूज करना पड़ेगा क्योंकि वाटर यहां पर एक्सटर्नल फेज है। अब पूरा इमल्शन बनेगा तो उसके लिए एक्सटर्नल फेज क्या? ऑयल होगी। तो आपने लिपोफिलिक इमल्सीफाइंग एजेंट यूज किया, समझिए बात। तो फिर क्या किया? इमल्सीफाइंग एजेंट। यदि इसका उल्टा होता, पहले हमें लिपोफिलिक यूज करते फिर हाइड्रोफिलिक यूज करते, तो आंसर ये हो जाता डी, क्योंकि पहले लिपोफिलिक के हिसाब से ये एक्सटर्नल फेज होता, ये बनता, फिर उसके बाद ये एक्सटर्नल फेज होता तो ये बनता। आ रहा समझ में? इसलिए करेक्ट आंसर इस वाले क्वेश्चन के हिसाब से आंसर क्या होगा? C correct. Size range of double emulsion, ये क्वेश्चन का आंसर सभी से बनना चाहिए। Size range of double emulsion, size range of double emulsion 100 to 1000 micron, up to the 100 micron, 1 to 10 micron, 0.01 to 0.1 micron. ये तो सही होना चाहिए आंसर सभी लोगों का। अप टू दी 100 माइक्रोन कितना? ये किसका है? ये माइक्रो इमल्शन का और ये मल्टीपल इमल्शन का है। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? डबल इमल्शन का up to 100 micron. All of the following statement are correct about the micro emulsion. ये क्वेश्चन आ चुका है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। All of the following statement are correct about the micro emulsion except, एक को छोड़कर सभी स्टेटमेंट करेक्ट है, एक को छोड़कर सभी स्टेटमेंट करेक्ट है। It has ultra low interfacial tension, ये बात बिल्कुल करेक्ट है। हम लोगों ने पढ़ा था कि माइक्रो इमल्शन जो होते हैं थर्मोडायनेमिकली स्टेबल होते हैं क्योंकि अल्ट्रा लो इंटरफेशियल टेंशन होती है। दूसरा, low surface area of globule, नहीं ग्लोबुल साइज बहुत छोटा होता है, ग्लोबुल साइज बहुत छोटा होता है तो सरफेस एरिया तो ज्यादा होगा, तो इसलिए बी आंसर तो हो नहीं सकता, बी आंसर गलत हो सकता है। इसमें से सही गलत छांटना है हमें, गलत छांटना है। ऑप्टिकली ट्रांसपेरेंट होता है, ये बात बिल्कुल सही है। These are prepared using both primary as well as secondary emulsifier या कोसर्फेक्टेंट, तो सही आंसर क्या होगा? B, low surface area of globule. Surface area क्या रखना है हमें?
यहाँ पे, यहाँ पे अगर हाई होता तो, तो ठीक था, लेकिन लो लिखा हुआ है इसलिए गलत हो जाएगा। Choose the correct mode of action, ये क्वेश्चन थोड़ा आगे का है, मैं इसको अभी नहीं करा रहा, ठीक है, इसको मैं बाद में कराऊँगा इस क्वेश्चन को, ठीक है। अब चलिए टेस्ट पढ़ते हैं हम, ठीक, टेस्ट ऑफ इमल्शन, इमल्शन के टेस्ट देखते हैं। दिख रहा है क्लियर? एनी, एनी प्रॉब्लम? चलिए, तो टेस्ट मतलब आइडेंटिफाई करना हमें कौन सा इमल्शन ओ डब्ल्यू है और कौन सा इमल्शन डब्ल्यू ओ। तो इसके लिए पाँच टेस्ट लगाते हैं हम बेसिकली, ध्यान दीजिएगा। एक डाइल्यूशन टेस्ट, एक डाई टेस्ट, एक कंडक्टिविटी टेस्ट, एक क्रीमिंग टेस्ट, एक फ्लोरोसेंट टेस्ट और लास्ट में कोबाल्ट क्लोराइड या फिल्टर पेपर टेस्ट। ये दो तरीके से हो सकता है, मैं आपको इसके बारे में बताऊँगा। तो डाइल्यूशन टेस्ट क्या बोलता है, डाइल्यूशन टेस्ट का प्रिंसिपल क्या है कि यदि डिस्पर्शन मीडियम, आपको पता है डिस्पर्शन मीडियम का मतलब क्या होता है, एक्सटर्नल फेज। यदि आपने एक्सटर्नल फेज जो है, जैसे एक्सटर्नल फेज वाटर है और आपने इमल्शन में वाटर ही ऐड कर दिया, एक्सटर्नल फेज क्या है, वाटर है, और आपने वाटर ही ऐड किया है, तो there is no phase separation, कोई फेज सेपरेशन नहीं होगा, कोई फेज सेपरेशन नहीं होगा। यदि वाटर, यदि आपने सपोज करिए आपको पता नहीं कौन सा इमल्शन है, ऑयल इन वाटर है, वाटर इन ऑयल है, पता नहीं है, आपने तो उसमें वाटर ऐड कर दिया, वाटर ऐड करने के बाद यदि फेज सेपरेशन हो गया तो मतलब समझिए कि वाटर आपका एक्सटर्नल फेज है, तो इमल्शन क्या हो जाएगा, ऑयल इन वाटर। और यदि वाटर ऐड करने के बाद फेज सेपरेशन, वाटर ऐड करने के बाद फेज सेपरेशन हो गया तो मतलब ऑयल एक्सटर्नल फेज है, वाटर इंटरनल फेज है, ऑयल इंटरनल फेज है और water, sorry oil external phase है, वाटर इंटरनल फेज है, फेज सेपरेशन हो गया। ध्यान दीजिएगा, मैं दोबारा रिपीट करता हूं, ध्यान से सुनिएगा। यदि आपने, यदि आपने डाइल्यूट किया अपनी प्र-, आपके इमल्शन में एक स-, अ, डाइल्यूशन किया कोई लिक्विड लेकर, जैसे सपोज वाटर लिया, वाटर ऐड कर रहे हैं तो कोई फेज सेपरेशन नहीं हो रहा, there is no phase separation, कोई फेज सेपरेशन नहीं है, तो मतलब वाटर एक्सटर्नल फेज है, तो इमल्शन क्या हो जाएगा, ऑयल इन वाटर। और यदि फेज सेपरेशन हो रहा है तो मतलब वाटर इंटरनल फेज है, तो मतलब वाटर इन ऑयल इमल्शन हो गया। आया समझ में? दूसरे तरीके से सोचते हैं, यदि आप ऑयल ऐड कर रहे हो, ऑयल ऐड कर रहे हो और फेज सेपरेशन हो रहा है तो मतलब ऑयल इंटरनल फेज है, मतलब ऑयल इन वाटर इमल्शन है। यदि ऑयल ऐड करने के बाद फेज सेपरेशन नहीं हो रहा, फेज सेपरेशन नहीं हो रहा, तो मतलब आपका जो ऑयल है वो एक्सटर्नल फेज है, तो सिस्टम आपका क्या हो जाएगा, डब्ल्यू ओ इमल्शन हो जाएगा। आया समझ में क्लियर?
देखो ये लिखा हुआ, when water is added to OW emulsion it is freely miscible with the emulsion and no phase separation occur. मतलब आप आइडेंटिफाई कर जाओगे कि ऑयल इन वाटर इमल्शन है। दूसरा है, समझ में आया जी, ये डाइल्यूशन टेस्ट समझ में आया। डाई टेस्ट, डाई टेस्ट क्या होता है, हम एक डाई, दो तरह की डाई होती है, वाटर सॉल्युबल डाई या oil soluble dye. Water soluble dye में एमरैंथ, मिथाइलिन ब्लू, ये वाटर सॉल्युबल डाई होती है, और ऑयल सॉल्युबल में आती है आपकी सूडान थर्ड और स्कारलेट रेड। यदि आपने डाई, आपने यदि डाई किसमें डाली, अपने इमल्शन में ऐड की, तो पूरा इमल्शन, आपकी डाई कौन सी सिलेक्ट करनी है, एक सिलेक्ट कर लो, अपनी एक डाई सिलेक्ट कर लो, ऑयल सॉल्युबल डाई सिलेक्ट कर लेते हैं हम, कौन सी, ऑयल सॉल्युबल डाई सिलेक्ट कर लेते हैं। तो यदि आपने ऑयल सॉल्युबल डाई आपने इमल्शन में डाल दी, आपका इमल्शन पूरी तरह से कलरफुल हो गया, तो मतलब आपका एक्सटर्नल फेज क्या, ऑयल है, इमल्शन क्या हो जाएगा, डब्ल्यू ओ, मतलब वाटर इन ऑयल इमल्शन हो जाएगा। कैसा इमल्शन हो जाएगा, W O, water in oil emulsion हो जाएगा। यदि, यदि आपने ऑयल सॉल्युबल डाई, डाई डाली, स्पॉटी स्पॉटी दिखाई दे रहा है, तो मतलब ऑयल आपका इंटरनल फेज है, मतलब सिस्टम क्या हो जाएगा, ओ डब्ल्यू। आइडेंटिफाई कर सकते हो। यदि आपने वाटर सॉल्युबल डाई सिलेक्ट कर ली, जैसे अमरंथ या मिथाइलिन ब्लू में से एक ले लिया, तो आपने अमरंथ आपके इमल्शन में डाली, पूरा इमल्शन कलरफुल हो गया, तो मतलब वाटर एक्सटर्नल फेज है, पूरा कलरफुल हो गया, पूरे में रंग जाएगी, वाटर ज्यादा है, पूरी कलरफुल हो गई, तो मतलब एक्सटर्नल फेज वाटर है, मतलब इमल्शन क्या है, ऑयल इन वाटर है। यदि आपने क्या किया, यदि आपने डाई डाली और इमल्शन में कलर ड्रॉपलेट ड्रॉपलेट कलर दिखाई दे रही है, तो मतलब वाटर कैसा है, इंटरनल फेज है, तो मतलब वाटर इन ऑयल इमल्शन हो गया। इसको बोलते हैं हम डाई टेस्ट या डाई सॉल्युबिलिटी टेस्ट। तीसरा होता है आपका कंडक्टिविटी टेस्ट। कौन सा बेटा, कंडक्टिविटी टेस्ट। कंडक्टिविटी टेस्ट के बारे में एक प्रिंसिपल बेसिकली होता है, हमें पता है कि water is a good conductor of electricity, water is a good conductor of electricity. तो यदि वाटर आपके एक्सटर्नल फेज में प्रेजेंट है तो करंट फ्लो होगा उसमें। अगर आपने इलेक्ट्रोड वगैरह लगा दिए, बल्ब लगा देते हैं बीच में, और आपने करंट पास किया तो बल्ब जलने लगेगा। बल्ब यदि जल रहा है तो ओ डब्ल्यू इमल्शन है, वाटर एक्सटर्नल फेज है। बल्ब यदि नहीं जल रहा तो ऑयल एक्सटर्नल फेज है, मतलब डब्ल्यू ओ इमल्शन है। आ रहा समझ में? तो डाइल्यूशन टेस्ट में क्या था कि आप जिस मीडियम को ऐड कर रहे हैं उसके हिसाब से अगर वाटर ऐड कर रहे हो, अगर फेज सेपरेशन नहीं हो रहा तो वाटर एक्सटर्नल फेज है, मतलब ओ डब्ल्यू इमल्शन है। और यदि फेज सेपरेशन हो रहा है तो डब्ल्यू इमल्शन है, उल्टा हो जाएगा। उसी तरीके से कंडक्टिविटी टेस्ट में देखते हैं, यदि आपने करंट फ्लो कराया तो करंट फ्लो नहीं हुआ तो आपका ऑयल एक्सटर्नल फेज है, वाटर इंटरनल फेज है। और यदि करंट फ्लो होने लगा तो वाटर एक्सटर्नल फेज है, ऑयल इंटरनल फेज है। बहुत सिंपल टेस्ट है। अब आता है क्रीमिंग टेस्ट। क्रीमिंग टेस्ट में क्या होता है, क्रीमिंग एक प्रॉब्लम भी होती है इमल्शन की जो हम लोग पढ़ेंगे। क्रीमिंग में क्या होता है कि डायरेक्शन ऑफ क्रीमिंग के हिसाब से हम डिसाइड करते हैं कि इमल्शन किस टाइप का है। ये प्रॉब्लम भी होती है।
तो दोनों इमल्शन, दो तरह के इमल्शन होते हैं, ऑयल इन वाटर इमल्शन होता है और वाटर इन ऑयल इमल्शन होता है। तो किस तरह से क्रीमिंग हो रही है, अपवर्ड जा रहा है या डाउनवर्ड जा रहा है? तो याद रखना बेटा, क्रीमिंग में क्या होती है, हमेशा इंटरनल फेज मूव करती है, एक्सटर्नल फेज मूव नहीं करती। कौन मूव करता है? इंटरनल फेज। और इंटरनल फेज मूव करता है अकॉर्डिंग टू दी डेंसिटी। अगर डेंसिटी कम है इंटरनल फेज की तो ऊपर की तरफ जाएगा, डेंसिटी ज्यादा है इंटरनल फेज की तो वो नीचे की तरफ जाएगा। सपोज करिए, सपोज क्रीमिंग अपवर्ड हो रही है, सपोज करिए क्रीमिंग अपवर्ड हो रही है, तो मतलब ऑयल, ऑयल मूव कर रहा है अपवर्ड, मतलब ऑयल ऊपर की तरफ जाएगा, तो मतलब ऑयल इंटरनल फेज है। ऑयल कैसा है आपका? इंटरनल फेज। तो इमल्शन कैसा हो जाएगा? ओ डब्ल्यू इमल्शन, क्योंकि इसमें मूव कौन करता है, हमेशा ध्यान रखिएगा, मूव कौन करता है? इंटरनल फेज मूव करती है। तो कैसा इमल्शन हो जाएगा? देखिए, oil in water emulsion, oil, oil in water emulsion में ऑयल, ऑयल ही मूव करेगा, इंटरनल फेज ही मूव करती है। दूसरा ध्यान दीजिएगा, यदि आपकी क्रीमिंग डाउनवर्ड हो रही है, डाउनवर्ड क्रीमिंग हो रही है, मतलब आपकी वाटर, वाटर तो नीचे की तरफ ही जाएगा, हैवी होता है, तो मतलब इसको डाउनवर्ड क्रीमिंग, तो मतलब वाटर इंटरनल फेज किसमें होगा? डब्ल्यू ओ इमल्शन में। तो अपवर्ड क्रीमिंग किसमें? ऑयल इन वाटर इमल्शन में। डाउनवर्ड क्रीमिंग किसमें? वाटर इन ऑयल इमल्शन में। ठीक है, उसके बाद आता है फ्लोरोसेंस टेस्ट। फ्लोरोसेंस क्या होता है कि ऑयल जो होते हैं, अगर उसमें फ्लोरोसेंस, अ, ऑयल जो होते हैं, यदि उनको, ठीक है ना, उन-, उनको यू-, यूवी लाइट के ऑब्जर्वेशन में लेकर जाएँ, हाँ क्रीमिंग टेस्ट होता है, क्रीम निकाली जाती है उसकी, ठीक है। फ्लोरोसेंस टेस्ट तो क्या होता है कि ऑयल, अगर आपको ऑयल को यूवी लाइट के प्रेजेंस में लेकर जाओगे तो फ्लोरोसेंस ही प्रोड्यूस करता है। यदि आपने इमल्शन को लेके गए यूवी लाइट के ऑब्जर्वेशन में, तो पूरा इमल्शन यदि फ्लोरोसेंस्ड हो गया, पूरा इमल्शन कैसा हो गया? फ्लोरोसेंस्ड हो गया, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है? पूरा इमल्शन फ्लोरोसेंस्ड हो गया। इसका मतलब ये हुआ कि आपका ऑयल एक्सटर्नल फेज है, ज्यादा होगा तभी तो पूरा फ्लोरोसेंस हो रहा है। ऑयल क्या है? एक्सटर्नल फेज है, तो मतलब आपका इमल्शन कैसा हो जाएगा? वाटर इन ऑयल। कैसा हो जाएगा? वाटर इन ऑयल। यदि आपको स्पॉटी स्पॉटी फ्लोरोसेंस दिखाई दे रही है तो मतलब ऑयल आपका क्या होगा बेटा? इंटरनल फेज होगा। तो सिस्टम कैसा हो जाएगा? ऑयल इन वाटर इमल्शन होगा। एक और होता है कोबाल्ट क्लोराइड टेस्ट। तो यहां पर फिल्टर पेपर का कलर चेंज हो जाता है। फिल्टर पेपर लेंगे, उसको कोबाल्ट क्लोराइड से ट्रीट करेंगे, यदि आपका फिल्टर पेपर का कलर कैसा, ब्लू से पिंक कलर में चेंज हो गया, कैसा, ब्लू से पिंक कलर में चेंज हो गया, तो ओ डब्ल्यू इमल्शन होगा। कैसा होगा? O W emulsion. यदि कलर चेंज नहीं हुआ, यदि कलर चेंज नहीं हुआ तो डब्ल्यू ओ इमल्शन होगा। एक और टेस्ट होता है, एक और टेस्ट होता है जो फिल्टर पेपर, यदि हम फिल्टर पेपर को, नॉर्मल फिल्टर पेपर को यदि हम इमल्शन से ट्रीट करते हैं, यदि फिल्टर पेपर तेजी से गीला हो जाए, तेजी से गीला हो जाए तो ऑयल इन वाटर इमल्शन, क्योंकि वाटर बहुत जल्दी से मूव करता है तो तेजी से गीला कर देगा। यदि आपने इमल्शन से उसको ट्रीट किया फिल्टर पेपर को नॉर्मली, तो यदि वो स्लोली स्लोली गीला हो रहा है तो मतलब उसमें क्या है, ऑयल एक्सटर्नल फेज है, मतलब वाटर इन ऑयल इमल्शन है। आया समझ में ये इतना? यस बताइएगा, आया समझ में? यस, चलिए तो आज के लिए इतना ही मेरे ख्याल से। अभी इसके बाद, इसके बाद जो है ये हम कल लोग कल डिस्कस करते हैं इस चीज़ को, ठीक है। ये सब प्रॉपर्टी, आइडियल प्रॉपर्टी, इन सबको हम कल डिस्कस करते हैं, ठीक है। अब समय भी हो गया नेक्स्ट क्लास का, तो चलिए आई होप आप लोगों को आज मज़ा आया होगा, समझ में आया होगा, एंजॉय भी किया होगा, बहुत सारे क्वेश्चंस भी किए हम लोगों ने, देखे भी, समझे भी, परखे भी कि इमल्शन क्या होता है, नई नई चीज़ें पता चली होंगी। तो आप लोग क्रीमिंग इमल्शन नहीं होता बेटा, क्रीमिंग ऑफ इमल्शन, क्रीमिंग का मतलब होता है इंटरनल फेज का मूव करना। क्या होता है? इंटरनल फेज का मूव करना। इंटरनल फेज यदि ऑयल है तो ऊपर की तरफ मूव करेगी, वाटर है तो नीचे की तरफ मूव करेगी। ओके, चलिए, मजा आया कि नहीं आप लोग पहले तो ये बताइए, ग्रुप में फीडबैक जरूर दीजिए, ठीक है। ऐप पर भी फीडबैक दे सकते हैं आप लोग, आप अपना वैल्यूएबल फीडबैक जरूर दीजिए, कैसा लगा, जो भी आपको लगा, जो भी इंप्रूवमेंट की जरूरत हो, आपको लग रहा है कि ऐसा और करना चाहिए। ओके, तो चलते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, good night, take care, ध्यान रखिए अपना, पढ़ाई कीजिए।